हेलो माय ब्यूटी क्वींस, इस वीडियो में देखेंगे Eid makeup tutorial step by step for beginners. Eid पर आसान सिंपल मेकअप करने का तरीका इस वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ with makeup products under rupees three hundred. बहुत ही बजट मेकअप प्रोडक्ट्स के साथ ये ईद मेकअप लुक मैंने क्रिएट किया है। अगर आप बिगनर हैं, मेकअप सीखना चाहते हो तो वीडियो को पूरा देखिएगा। कुछ आसान सिंपल steps मैं शेयर कर रही हूँ ताकि अगर कोई पहली बार भी मेकअप कर रहा है वो भी आसानी से मेकअप लुक क्रिएट कर सके। और मैं कुछ मेकअप hacks भी इस वीडियो में शेयर करूंगी beginners के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं Eid makeup tutorial step by step for beginners. Let's get started. So सबसे पहले स्टेप में फेस को क्लेंस करने के लिए मैंने Dermavive Hydra Cleanser use किया है। ये S L S soap fragrance paraben free cleanser है। ये स्किन का पीएच बैलेंस मेंटेन रखने में हेल्प करता है और बहुत ही जेंटली स्किन को क्लेंस करता है। फेस वॉश के बाद नेक्स्ट स्टेप होता है स्किन को मॉइस्चराइज करने का। तो मैं Neutriderm moisturising lotion with vitamin E use कर रही हूँ। ये स्किन को स्मूथ डाउन करता है, स्किन को हाइड्रेट करने में हेल्प करता है। मॉइस्चराइज़र को अच्छी तरह से फुल फेस और नेक पार्ट पर भी ज़रूर अप्लाई करें। यहाँ पे अच्छी तरह से फुल फेस के ऊपर मैं मॉइस्चराइज़र को अप्लाई कर रही हूँ। और ध्यान रखें, चाहे गर्मियों में मेकअप कर रहे हैं या सर्दियों में, अगर आप चाहते हैं कि मेकअप लॉन्ग लास्टिंग रहे और मेकअप अच्छे से ब्लेंड हो तो स्किन को मॉइस्चराइज ज़रूर करें। मेकअप के सबसे पहले स्टेप में मैं Insight primer ले रही हूँ। ये three in one long lasting silica based primer है। इस प्राइमर को अप्लाई करने के लिए सबसे पहले मैं इसको डॉट कर रही हूँ फोरहेड के ऊपर, नोज़ के अराउंड, चीक्स और चिन पार्ट के ऊपर। फिर मैं इसको फिंगर टिप के साथ ब्लेंड करूँगी। गर्मियों में अगर पसीना ज़्यादा आता है, मेकअप टिकता नहीं है या मेकअप काला पड़ने लगता है तो मेकअप से पहले प्राइमर ज़रूर अप्लाई करें। ये मेकअप हैक हमेशा काम करता है। आज के वीडियो में जो भी मेकअप प्रोडक्ट्स मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये सारे मैंने Shop G ऐप से मंगवाए हैं। इस ऐप का और सारे मेकअप प्रोडक्ट्स का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप चेकआउट ज़रूर कर लीजिएगा। अगर आप अपने लिए budget makeup products, skin care, hair care या लाइफस्टाइल प्रोडक्ट्स ढूंढ रहे हो तो आप इस ऐप को एक बार चेकआउट कर सकते हो। अभी एक ऑफर भी चल रहा है, थाउजेंड की शॉपिंग पे थ्री हंड्रेड का कैशबैक। नेक्स्ट स्टेप में मैं मिस गोल्ड का colour series sixty colour eye shadow palette ले रही हूँ। ये फुल फेस पैलेट है और ये भी मैंने Shop G से ही लिया, कुछ थ्री हंड्रेड के अराउंड का पैलेट है ये। सबसे पहले इसमें दो आईब्रो शेड दिए हुए हैं, एक ब्राउन और एक ब्लैक है। तो एक फ्लैट ब्रश की मदद से मैं आईब्रो फिल कर रही हूँ। अगर आप बिगनर हो और नहीं जानते अपने लिए सही आईब्रो शेड कैसे पिक करें तो ध्यान रखिए अपने आईब्रो शेड को अपने हेयर शेड के साथ आप मैच कर सकते हो। अगर आप सिंपल आई मेकअप कर रहे हो तो आप आईब्रो को हल्का सा डार्क भी कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप में इस पैलेट में दो कंसीलर शेड दिए हुए हैं, एक एकदम वाइट शेड है और हल्का सा डार्क है। सो मैं डार्क शेड पिक करते हुए एक फ्लैट ब्रश के ऊपर सबसे पहले आईब्रो के नीचे एक लाइन बना रही हूँ और उसके बाद पूरी आईलिड के ऊपर इस कंसीलर को स्प्रेड कर रही हूँ और फिंगर टिप के साथ ब्लेंड कर रही हूँ। ये कंसीलर काफ़ी थिक कंसिस्टेंसी का है, तो इसको अगर आप फिंगर टिप के ऊपर लेके हल्का सा फिंगर में वार्म अप करके फिर अप्लाई करोगे तो एप्लीकेशन ज़्यादा ईजी रहेगा। मेकअप के नेक्स्ट स्टेप में कंसीलर को सेट करने के लिए मैं कॉम्पैक्ट ले रही हूँ। इस पैलेट में दो कॉम्पैक्ट शेड दिए हुए हैं, एक मैट है और एक शिमरी है। सो जो मैट शेड है उसको फ्लफी ब्रश के ऊपर लेते हुए मैं आईलिड को सेट कर रही हूँ जहाँ जहाँ पे कंसीलर अप्लाई किया था।
इससे आई मेकअप जो है वो क्रीज आउट नहीं होता। आई शेडो के लिए सबसे पहले मैं गोल्डन शेड पिक कर रही हूँ स्पॉन्ज एप्लीकेटर के ऊपर। ये स्पॉन्ज एप्लीकेटर इसी पैलेट में आया था और इसको पूरी आईलिड पे अप्लाई कर रही हूँ। अगर आप बिगनर हैं तो आई मेकअप का ये सबसे आसान तरीका है। अपने क्रीज एरिया के अंदर अंदर जो भी आई शेडो आप लगाना चाहते हो उसको अच्छी तरह से पहले प्लेस कर लें। अगर आप दो शेड मिक्स करना चाहते हो, जैसे यहाँ पे मैंने ये ब्रॉन्ज कलर लिया है और इसको मैं आउटर we पे प्लेस कर रही हूँ और फिर इसको हल्का हल्का अंदर की तरफ ब्लेंड कर रही हूँ। तो इस तरीके से आप दो शेड भी मिक्स कर सकते हो और उसके बाद आउटर एजेस को ब्लेंड ज़रूर कर लें ताकि ओवरऑल आपका जो लुक है वो काफ़ी नीट, क्लीन और अच्छी तरह से वेल ब्लेंडेड दिखाई दे। तो एक सिंपल सा आई मेकअप करने का तरीका है। नाउ काजल के लिए मैं IBA HALAL KAJAL यूज़ कर रही हूँ। इसको लोअर और अपर वाटर लाइन पे टाइट लाइन करके अप्लाई कर रही हूँ। और अगर आपको और बहुत सारे अफोर्डेबल काजल के ऑप्शन देखने हैं तो मैंने कुछ वीडियोस बनाए हुए हैं बजट काजल्स के, तो उनका लिंक दे रही हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप चेक कर लीजिएगा। देन नेक्स्ट स्टेप में मैं मेबलिन का स्केच पेन आईलाइनर ले रही हूँ और उसके साथ एक विंग आईलाइनर क्रिएट कर रही हूँ। एंड बहुत मैट लुकिंग आईलाइनर है, मुझे बहुत ही पसंद आया ये आईलाइनर। और आई लुक को कंप्लीट करने के लिए यहाँ पे मैं इनसाइट का मस्कारा यूज़ कर रही हूँ, जिसके साथ मैं पहले अपर लैशेस को ही कोट करूँगी। आई मेकअप के स्टेप ऑलमोस्ट कंप्लीट हैं। अब फेस के लिए सबसे पहले मैं इनसाइट का स्टे मैट फाउंडेशन ले रही हूँ और प्राइमर जब हम अप्लाई करते हैं तो उसको थोड़ी देर स्किन के ऊपर छोड़ देना ही बेहतर होता है अच्छे रिजल्ट के लिए, इसलिए तब तक आप आई मेकअप के स्टेप कंप्लीट कर सकते हैं। और जो स्पंज है इसको मैंने पानी में गीला करके एक्स्ट्रा पानी को स्क्वीज आउट कर दिया है और फाउंडेशन को बैक ऑफ द हैंड पे लेके फिर मैं स्पंज को उसमें डिप कर रही हूँ और बहुत ही हल्के हाथों से डैबिंग मोशन में फाउंडेशन को फुल फेस के ऊपर अप्लाई कर रही हूँ। ना ये एक मीडियम कवरेज फाउंडेशन है, लाइट टू मीडियम कवरेज है इसका। इसकी कवरेज को आप बिल्ड कर सकते हो इजीली, दो लेयर भी अप्लाई कर सकते हैं। मैट फिनिश फाउंडेशन है और इसका ओवरऑल जो फिनिश है वो काफ़ी नेचुरल लुकिंग है, बहुत ज़्यादा हैवी नहीं लगता, केकी नहीं होता और बहुत ज़्यादा क्रीज आउट भी नहीं होता चेहरे के ऊपर। सो, एक साइड के ऊपर मैंने पहले स्पॉन्ज के साथ अप्लाई किया, लेकिन दूसरी तरफ मैंने इसको ब्रश के साथ अप्लाई किया एंड I can say कि ब्रश के साथ इस फाउंडेशन की ज़्यादा बेहतर कवरेज आती है। अगर आपके पास मेकअप टूल नहीं है और आप बिल्कुल बिगनर हो मेकअप में तो आप फिंगर टिप की मदद से भी डैबिंग मोशन में फुल फेस के ऊपर फाउंडेशन अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप में जो कंसीलर दिया हुआ है इस पैलेट में, उस कंसीलर को हल्का सा मैं लोअर आईलिड के ऊपर अप्लाई कर रही हूँ और अगेन फाउंडेशन ब्रश की मदद से मैं उसको अंडर आई एरिया के नीचे ब्लेंड कर रही हूँ थोड़ा सा ब्राइटन करने के लिए। नेक्स्ट स्टेप में फ्लैट आईब्रो ब्रश के ऊपर ब्राउन शेड पिक करते हुए इसको मैं लोअर लैश लाइन के ऊपर स्टैंप करते हुए अप्लाई कर रही हूँ। beginners को काफ़ी दिक्कत होती है लोअर लैश लाइन पे आई शेडो अप्लाई करने के लिए, तो अगर आपके पास फ्लैट आईब्रो ब्रश है तो आप उसको यूज़ कर सकते हो। ये मेकअप हैक काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। इसके बाद मैं लोअर लैशेस के ऊपर मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ। ब्लशर के लिए अगेन इस पैलेट में जो दो शेड दिए गए हैं, इन दोनों शेड को मिक्स करते हुए सबसे पहले मैं बैक ऑफ द हैंड पे ले रही हूँ, फिर मैं अपवर्ड डायरेक्शन में ब्लशर अप्लाई कर रही हूँ। अगेन अगर आपका गोल या राउंड चेहरा है तो एप्पल ऑफ द चीक पे ब्लशर अप्लाई ना करें, इससे चेहरा और ज़्यादा राउंड दिखता है, बल्कि ऊपर की तरफ आपका जो चीक बोन एरिया है अपवर्ड डायरेक्शन में ब्लेंड करते हुए ब्लशर अप्लाई करें।
देन मैं मेकअप स्पंज को कॉम्पैक्ट पाउडर में डिप करते हुए ब्लशर के नीचे हल्का सा क्लीन करने के लिए अप्लाई कर रही हूँ, जिससे कि ब्लशर जो है वो थोड़ा सा और प्रोमिनेंट होकर दिखाई दे। ईद मेकअप tutorial के नेक्स्ट स्टेप में अंडर आइज को सेट करने के लिए मैं मिस गोल्ड पैलेट का ही कॉम्पैक्ट पाउडर यूज़ कर रही हूँ और इसको पाउडर ब्रश की मदद से अप्लाई कर रही हूँ। अगर आपकी बहुत ज़्यादा ऑयली स्किन है तो आप पफ की मदद से भी पाउडर को अंडर आई एरिया पे और फुल फेस के ऊपर प्रेस करते हुए अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे फाउंडेशन ब्रश की मदद से मैं हल्का सा ब्लश को टोन डाउन कर रही हूँ। लिपस्टिक के लिए मैं इनसाइड की नॉन ट्रांसफ़र लिपस्टिक ले रही हूँ। ये एक मैट लिपस्टिक है। एक बार अप्लाई करने पे सिंगल कोटिंग में ये कुछ इस तरह का शेड देता है जो कि काफ़ी ओपेक शेड है। तो यहाँ पे मैंने तीन बार इस लिप शेड का जो कोट है वो अप्लाई किया तो मुझे डिज़ायर रेड कलर जो है वो मिला। एंड फुल फेस को सेट करने के लिए यहाँ पे मैं इनसाइड का ही मेकअप सेटिंग स्प्रे यूज़ कर रही हूँ। Makeup setting spray again makeup को लॉन्ग लास्टिंग और स्वेट प्रूफ रखने में हेल्प करता है और मेकअप अपनी जगह पे लॉक रहता है। और यह है मेरा finished makeup look. Eid makeup tutorial step by step for beginners मैंने इस वीडियो में शेयर किया है। आसान सिंपल तरीके से बिगनर मेकअप कैसे करें, कुछ आसान Hacks भी आपके साथ शेयर किए हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, हेल्पफुल लगी है, इंफॉर्मेटिव लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, सारे प्रोडक्ट्स के लिंक हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, फेस वॉश का, मॉइस्चराइज़र का और सारे मेकअप प्रोडक्ट्स का भी, तो एक बार सारे लिंक्स आप चेकआउट कर सकते हो। So that's all for this video. Thank you so much for watching. Love you all. Bye.